Hello friends, welcome to our channel TradeMaster Edutech. स्वागत है आपका अपने चैनल में फिर से एक बार एक नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to hedge future with option. तो बेसिकली बहुत से लोग हैं जिनको स्टॉक, स्टॉक में एंट्री करना होता है, फ्यूचर में ट्रेड करना होता है, बट फ्यूचर में जब हम ट्रेड करते हैं तो हमें पता है कि अगर 1200 का लॉट है या 1000 का लॉट है तो वन पॉइंट आगे जाएगा तो उतना प्रॉफिट होगा और उतना ही नीचे आएगा तो लॉस होगा। तो कहीं ना कहीं ज़रूरत आ जाती है कि अगर हमें चार दिन पाँच दिन अगर पोजीशन कैरी करनी है तो it's always better to go with hedge. तो क्वेश्चन आता है कि हम उसको हेज कैसे करें। तो there are number of ways that through which we can hedge the future with option. तो फ्रेंड्स, आज इन सभी तरीकों को हम डिस्कस करेंगे, सबके एडवांटेज डिसएडवांटेज पॉइंट क्या है वो देखेंगे और मैं आपको एक बेस्ट तरीका बताऊंगा, एक स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि जिस तरह से आप दो चार दिन में ही अगले अगर वहां पे आप लोग एंट्री करके दो चार दिन में आप एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो और आपका जो लॉस है वो बहुत मिनिमाइज कर सकते हो अलॉन्ग विद दिस स्ट्रेटेजी. ठीक है, तो ये स्ट्रेटेजी कहाँ वर्क करती है, कैसे वर्क करती है, कहाँ प्रॉफिट हो सकता है, कैसे रीड करना है चार्ट को, कैसे जो आप स्ट्रेटेजी बना रहे हो उसको कैसे रीड करना है, ये सारी चीज़ें हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स। और अगर आप स्टॉक में ट्रेड भी नहीं करते हो तो ये स्ट्रेटेजी आप इंडेक्स में भी लगा सकते हो या फिर आपको ऑप्शन के बिहेवियर में भी समझने में हेल्प होगी कि कौन से स्ट्रेटेजी को कैसा एनालिसिस किया जाता है। तो फ्रेंड्स चलते हैं। अगर मान लो कि मुझे एक बुलिश साइड का ट्रेड बनाना है, ठीक है, तो बुलिश साइड का ट्रेड हम तभी बनाते हैं, फ्यूचर हम तभी बाय करते हैं जब हमें कोई स्टॉक ब्रेकआउट पे दिखता है। तो हम एक स्कैनर का यूज करते हैं, स्कैनर पे चलते हैं, चार्ट लिंक के यहाँ पे जाएंगे, स्ट्रॉन्ग स्टॉक, इसको रन स्कैन करते हैं। अब देखते हैं कौन कौन से स्टॉक आ रहे हैं। अब यहाँ बहुत सारे स्टॉक आएंगे कि जहाँ लिक्विडिटी कम हो, जो फ्यूचर में ट्रेड नहीं करते, तो हमें ऐसा स्टॉक ढूंढना है कि जो हमें फ्यूचर में ट्रेड अगर वहाँ होता है। यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग, यहाँ पे कोलपाल है, एक United Spirit Limited that is McDowell है और एक पिडिलाइट इंडस्ट्री है। ठीक है, तो यहाँ से दो तीन स्टॉक ऐसे मिल गए कि जिनके फ्यूचर ट्रेड होते हैं और ऑप्शंस होते हैं। बाकी स्टॉक में जाओगे तो फ्यूचर मिलेगा नहीं। तो जो अच्छे स्टॉक है जहाँ लिक्विडिटी अच्छी होती है वैसे ही स्टॉक को सिलेक्ट करना है। तो हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं और मैं आपको बता दूं कि स्ट्रेटेजी आप कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग चार्ट पे चलते हैं कि मैकडॉलियन का चार्ट है, डेली का चार्ट है। अब डेली के चार्ट पे हम लोगों ने एक जो पर्टिकुलर लेवल है जहां ब्रेकआउट है हो रहा है, वहां स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, यहाँ पे हम लोग आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि इस लेवल पे शायद ब्रेकआउट हो सकता है। तो this is the particular level कि जहाँ पे अभी स्टॉक खड़ा है और यहाँ से कहाँ तक ऊपर जा सकता है, तो this is the ultimately resistance. इसके पहले एक रेजिस्टेंस हमें स्टॉक में दिखाई देगा, वो है 600 के प्राइस पे। अगर मैं इसको मिनिमाइज करूँ तो आपको दिखेगा, अगर यहाँ से ऊपर जाता है 600 पे लेवल पे एक रेजिस्टेंस है। तो हमारा एक व्यू है कि अगर ऊपर गया तो यहाँ दो चार दिन जा सकते हैं, फिर ऊपर जाएगा या फिर इसके बीच में कहीं तो भी क्लोज हो जाएगा, ठीक है। नीचे की जो लेवल है वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन के आ रही है 515 524 की। तो हमने एक रेंज निकाल ली स्टॉक की कि यहाँ तक ये स्टॉक मूव कर सकता है, ठीक है। तो आप इस रेंज को याद रखो 565 से 640 के आसपास, और यहाँ सेंटर लेवल है जो 600 एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब इसी सपोर्ट और रेजिस्टेंस को एनालिसिस करते हुए यहाँ पे चार्ट एनालिसिस बहुत ज़रूरी है। अब अकॉर्डिंग टू चार्ट एनालिसिस हमने एक व्यू बना लिया और इस रेंज के साथ हम लोग प्ले करने की कोशिश करेंगे। अब हम सिंपली ऑप्स्टा के साइड पे चलते हैं और एक स्ट्रेटेजी को बनाने की कोशिश करते हैं। अब देखो हम लोग यहाँ सबसे पहले जो हमारा मैकडोलियन हमने सिलेक्ट किया है उसके फ्यूचर को हम लोग बाय कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप लोगों ने देखना कि जहाँ पे हम लोगों का फ्यूचर की हमने बाइंग की हुई है फाइव सिक्सटी सेवन रुपीज़ पे फ्यूचर ट्रेड कर रहा है, लॉट साइज 1250 है, आपको ये सारी चीज़ डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। कितना आईवी वगैरह सब कुछ। 1250 का लॉट साइज है, 567 फ्यूचर की प्राइस है। तो अगर हम यहाँ पे एंट्री करते हैं तो एग्जैक्टली 567 ही आपका ब्रेक इवन होता है फ्यूचर का, ठीक है। फ्यूचर का जो डेल्टा होता है वन होता है, तो जैसे ही वन पॉइंट ऊपर जाएगा तो जो लॉट साइज है 1250 उतना आपका प्रॉफिट होगा, जितना ऊपर जाएगा आपका प्रॉफिट बढ़ते हुए जाएगा। आप देख सकते हो कि अगर ये 600 तक गया तो आपका यहाँ पे लगभग फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट यहाँ पे आपको होगा। लेकिन अगर यहाँ से 40 पॉइंट ऊपर गया तो फोर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट है, लेकिन यहाँ से 40 पॉइंट अगर नीचे आया तो आपका लगभग फोर्टी टू फोर्टी थाउजेंड का लॉस भी रहेगा, ठीक है। तो थोड़ा सा भी नीचे आता है तो काफ़ी अच्छे लॉस का सामना यहाँ पे कर सकता है, इसीलिए बहुत ज़रूरी है हम इसको हेज करके रखें, ठीक है। क्योंकि हो सकता है स्टॉक यही का चार पाँच दिन बिता दे, फिर ऊपर जाए, फिर थोड़ा नीचे आके फिर ऊपर चला जाए। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जो सबसे फेमस तरीका है, जो पॉपुलर है, काफ़ी लोग सबको पता ही है कॉमनली, कि आप जब फ्यूचर बाय करते हो तो एट द मनी का वहाँ पे एक पुट ऑप्शन बाय कर लो, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं और 560 का जो पुट ऑप्शन है उसको हम बाय कर लेते हैं, लगभग एट द मनी है। अब देखो, अब यहाँ पे आपकी जो रिस्क है वो ड्रास्टिकली रिड्यूस हो गई, और जहाँ पे आपको जितना मान लो कि आपको जैसे जहाँ पे अगर ये 40 पॉइंट्स नीचे आ जाता तो आपका 40,000 का लॉस था, अभी ये लॉस आपका डिफाइन है, ठीक है। तो आपका 22,750 ये मैक्स रिस्क है, इससे ज़्यादा आपकी रिस्क नहीं होगी। अब यहाँ जो एस्टिमेटेड मार्जिन है ये 100% गलत है, इतना नहीं, आपका लगभग एक लाख के आसपास लगता है, इसीलिए आप आपके टर्मिनल पे जाके चेक करो। अगर जीरोधा यूज़ करते हो तो बास्केट ऑर्डर में आप जाके चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे नब्बे हज़ार से एक लाख रुपए के आसपास यहाँ पे आपको लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको 22,000 का फिक्स्ड प्रॉफिट है, लिमिटेड है, इससे ज़्यादा लॉस आपका नहीं होगा। और ऊपर चले जाते हैं, बट यहाँ पे एक सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, जहाँ पे हमारा ब्रेक इवन 567 था, अभी ये कितना हो गया 579।
ये क्यों हुआ? तो आपको एक चीज़ समझनी है कि जैसे ही हमने यहाँ पे फ्यूचर में बाय करके पुट को बाय कर लिया तो ये 11.2 रुपीज़ हमने प्रीमियम दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे 567.11.2 अगर ऐड कर दोगे तो एग्जैक्टली 579 बनेगा। तो आपका अल्टीमेटली प्रॉफिट जो बनेगा वो 579 के ऊपर बनेगा। भले ही स्टॉक अभी 565, 567 पे है, लेकिन इस कंडीशन पे अगर ये क्लोज हो जाता है एक्सपायरी को तो आपको यहाँ सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये का जो रेड बॉक्स है क्लोजिंग टाइम का वो आपको दिखेगा कि उतना लॉस आपको होगा, ठीक है। तो यहाँ से ये पहले तो यहाँ जाना चाहिए और इसके ऊपर जब ये कंटिन्यू करेगा तब आपका प्रॉफिट बढ़ते हुए जाएगा, बट आपका ब्रेक इवन यहाँ पे ऊपर के साइड में शिफ्ट हो जाता है जो साइड में आपको ट्रेड करना है। तो ये सबसे बड़ा एक डिसएडवांटेज है, जितना प्रीमियम आप ज़्यादा दोगे बाइंग में उतना आपका ब्रेक इवन ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो कैपिटल कम हुआ, हेज होगी, लेकिन एक डिसएडवांटेज है, ब्रेक इवन ऊपर बढ़ गया और ये ट्वेंटी थाउजेंड जो लॉस है ये भी कोई कम नहीं है, ठीक है। तो मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि आपका ये ट्वेंटी थाउजेंड का लॉस भी बहुत कम हो जाएगा। हम इसको बहुत कम करने की कोशिश करेंगे और आपका प्रॉफिट भी यहाँ पे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। अब देखो यहाँ पे क्या हो गया कि अगर ये हेज पोजीशन लेने के बाद अगर ये स्टॉक 600 के आसपास अगर यहाँ पे रहता है तो आपका जो प्रॉफिट है वो क्लोजिंग बेसिस पे आपका प्रॉफिट होगा ट्वेंटी एट थाउजेंड, जहाँ पे forty one, forty two thousand profit हुआ करता था। अगर मैं नेकेड फ्यूचर बाय करूँ वहाँ पे ये प्रॉफिट हो जाएगा ट्वेंटी एट थाउजेंड, ठीक है। तो लगभग आपका ये प्रॉफिट फोर्टी परसेंट से रिड्यूस हो जाएगा। आगे चला जाता है तो कोई दिक्कत नहीं, प्रॉफिट बढ़ता हुआ जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको यहाँ पे एक चीज़ समझनी है कि ये इसके डिसएडवांटेज है। तो मैं इस डिसएडवांटेज को कैसे निकाल सकता हूँ? तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले ये जो हम लोगों ने ऑप्शन लिया है पुट, इसको हम डिलीट कर देते। अभी हमने सिर्फ फ्यूचर को बाय किया, ये पोजीशन है। अभी हम हमारे ऑप्शन चेन को ओपन कर लेते हैं। अब जैसे हमने स्टॉक में देखा था कि हमारा जो लेवल थी यहाँ पे 600 के आसपास एक रेजिस्टेंस है और ये हमारी रेंज थी, तो इस अकॉर्डिंग टू हम लोग एक स्ट्रैटेजी बनाते हैं और वो स्ट्रैटेजी में देखते हैं हम लोग क्या कर सकते हैं। अभी ऑप्शन चेन में आ चुके हैं, इस मंथ की एक्सपायरी के ऑप्शन चेन है। इस साइड में जितने भी है ये पुट है और इनके ये प्राइस है और ये कॉल साइड के है। तो हमारा जो एट द मनी 565 पे है, तो हम लोग 600 के आसपास चलते हैं, ठीक है। कहाँ पे जाना है, जो अपने सेंटर निकाला हुआ है, हाईएस्ट पॉइंट जहाँ तक जा सकता है उसका सेंटर, तो लगभग हमें 600 के आसपास आते हैं। आप लोग ये 590 भी कर सकते हो, 610 भी कर सकते हो। तो हम, मैं यहाँ पे 600 सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे इसको हम लोग सेल करेंगे, ठीक है। कैसे सेलेक्ट करना है मैंने आपको बता दिया है।
पहला पॉइंट आपको जो चार्ट से देखना है और वो वहाँ पे जाके वो 600 के कॉल को दो लॉट, अब ये सेल करोगे तो आप दो लॉट में करोगे, ठीक है, दो लॉट में आप इसको सेल कर दोगे। अब यहाँ पे देखो कि जो हमने सेल किया 5.65 का, दो लॉट सेल किया, मतलब हमें प्रीमियम कितना मिला दो लॉट में, ये हो गया ग्यारह रुपीज़ के आसपास, ठीक है। अभी हम यहाँ पे जाएंगे कि जो हमारा ऑप्शन है बहुत नीचे नहीं जाना है, ठीक है, जो एट द मनी है, हमने 560, 565 के पास एंट्री की तो 560 का पुट भी एग्जैक्टली इलेवन रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है और आपको यही कंडीशन मैक्सिमम टाइम मिलेगी। अगर मान लो यहाँ पे ये पुट पाँच रुपए का होता तो हम लोग ये नहीं ट्रेड करते, ठीक है। हमने एग्जैक्टली ऐसा देखा है कि जो हम लोगों को यहाँ फाइव फाइव रुपीज़ का प्रीमियम लिया है तो लगभग इलेवन रुपीज़ का प्रीमियम हमने कलेक्ट किया है, तो इलेवन रुपीज़ का ही प्रीमियम हम लोग यहाँ पे देने वाले हैं। तो इस पुट को हम लोग बाय करेंगे, इसको बाय करना है एक लॉट में, ठीक है। अब आप देखो ये स्ट्रेटेजी आपकी बन चुकी है। अब सबसे पहले हम लोग इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो हमने फ्यूचर बाय किया, फिर हमने 600, उसके आगे जाके 600 के दो लॉट सेल किए और एक 560 का पुट जो एट द मनी के आसपास है उसको बाय कर लिया। अब देखो नीचे के साइड में ये कितना भी आएगा तो आपका लॉस है मैक्सिमम 8600 रुपीज़। तो जहाँ पे हमारा 22,000 रुपीज़ का लॉस होता था हेजिंग के साथ, वहाँ पे हमने ये 30% से रिड्यूस कर दिया और मैक्सिमम रिस्क हमने इस साइड में 8000 कर ली। बट आप यहाँ पे एक कैच पॉइंट है, अगर आप देखोगे अब यहाँ पे जो हमारा कैपिटल था जो 1 लाख था वो लगभग 2 लाख के आसपास हो जाएगा, बट आपका रिस्क है वो बहुत रिड्यूस हो जाती है इन दैट केस अगर नीचे आता है, इससे ज़्यादा लॉस तो आपका होने ही वाला नहीं है, ठीक है। बट एक कैच पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है, यहाँ मैक्सिमम लॉस आपको ये नहीं दिखा रहा है 8000, वो अनडिफाइंड दिख रहा है। एग्जैक्टली इस स्ट्रेटेजी जब आप कोई लॉस को इतना रिड्यूस कर देते हो फ्यूचर ऑप्शन के साथ तो कोई ना कोई तो डिसएडवांटेज होगा। तो इसको कैसे हम डील कर सकते हैं वो चीज़ देखेंगे। अब आप देखो इस केस में आपका ब्रेक इवन जो है दो ब्रेक इवन बन के आएंगे, 567 मतलब जहां पे आप एंट्री कर रहे हो उससे ऊपर जाएगा तो आपका प्रॉफिट बनता हुआ जाएगा, बट ऊपर के साइड में भी एक ब्रेक इवन बन रहा था। पहले ग्राफ ये कंटिन्यू इस तरह से था, अभी ये ट्रायंगल बन चुका है, ठीक है। अभी आपको पता चलेगा अगर ये इसके आगे अगर चला जाता है तो आपके यहाँ से लॉसेस स्टार्ट होंगे। और ये जो ग्राफ है ये एक्सपायरी का है, मैं आपको बहुत बार बताता हूँ, ये एक्सपायरी का ग्राफ है, ठीक है। तो 27 तारीख को कहाँ मार्केट क्लोज होगा तो उसके अकॉर्डिंग तो हमने देखा कि 27 तारीख को, मतलब इस मंथ की एक्सपायरी को अगर स्टॉक 600 के आसपास क्लोज हो जाता है तो वहां पे हमारा 40,000 का प्रॉफिट था। In this strategy there is also 40,000 rupees profit, but उसके आगे अगर ये क्लोजिंग होती है तो आपका प्रॉफिट धीरे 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 कम होता जाएगा। अभी आपको डाउट आएगा ये ब्लू डॉटेड लाइन क्या, मैं आपको समझाता हूँ ये है क्या।
ठीक है। तो अगर ये यहाँ पे क्लोज जाता है 617 तो आपका प्रॉफिट 20,000 होगा। तो अल्टीमेटली इसके आगे फिर आपकी स्ट्रेटेजी लॉस देना स्टार्ट करेगी। तो इसको हम एडजस्ट कैसे कर सकते हैं ये भी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। अंत तक देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में सीखने को मिले हुई है। आधा अधूरा देखोगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, क्योंकि जो पॉइंट्स है मेन, ये अभी आपको मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी इसको हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं? अगर मान लो ये पोजीशन आपने बना ली, अगर स्टॉक 400 पॉइंट्स दो तीन दिन में ओपन हो जाता है, अगर 10 पॉइंट कल ऊपर गया, 10 पॉइंट्स और ऊपर गया, या फिर 20-30 पॉइंट्स गैप अप हो गया, तो आज की डेट कितनी है? देखो हमने ये स्ट्रेटेजी हम लोग बना रहे हैं 15 तारीख, मतलब सैटरडे संडे तो डायरेक्टली मार्केट ओपन होगा मंडे को, ठीक है। तो हम लोग 18 तारीख का ग्राफ ले लेते हैं, ठीक है। अभी हम इसको क्या करेंगे, 18 तारीख को क्या सिचुएशन होने वाली है वो पर्टिकुलरली ऑप्स्ट्रा में जाके चेक करेंगे, ठीक है। अब देखो, अगर मान लो कि जो आपका आपने जो स्टॉक सिलेक्ट किया हुआ है वो अगर 20 पॉइंट्स गैप अप हो जाता है और 20 पॉइंट्स ऊपर जाके क्लोज करता है, अब यहाँ पे देखो 574 और 584, तो यहाँ आपका लगभग प्रॉफिट 4300 के आसपास रहेगा। अगर एक ही दिन में स्टॉक 20, 30, 40 पॉइंट चला जाता है दो दिन में, तो यहाँ आपका धीरे धीरे प्रॉफिट बढ़ता हुआ जाएगा। तो लगभग आपका 600 पॉइंट तक, यहाँ देखो आप 596, 597 तक आपका 4000 रुपीज़ का प्रॉफिट बन जाएगा, ठीक है। क्लोजिंग बेसिस पे अब ये जो ग्रीन ग्राफ है ना, ये ग्राफ दिख रहा है, ये क्लोज अगर वहां पे हो गया तो, अगर डायरेक्टली वो 600 के आसपास क्लोज हो जाएगा तो ये जो ब्लू डॉटेड लाइन है ये आपको दिखाएगी, जो ब्लू बॉक्स आपको दिख रहा है वो आपको बताएगी 267 रुपीज़ का लॉस आपके स्क्रीन पे रहेगा एमटीएन पे। और वो वहीं पे दिन भर क्लोज ट्रेड करता रहा तो आपका वही प्रॉफिट हो जाएगा 4000 का। लेकिन अगर ये फर्दर मूव करता है तो आपके फिर यहाँ लॉस बढ़ता हो जाएगा। तो भले ही आपको यहाँ ब्रेक इवन दिख रहा है आपका, ये उस दिन का ब्रेक इवन है, ठीक है। अगर इसके बाहर क्लोज होने लगेगा तो आप लॉस में क्लोज करोगे, कहाँ है 612 के आसपास। लेकिन करंट मार्केट अगर ओपन होकर कंटिन्यू बढ़ता गया तो आपका ये लॉस यहाँ पे दिख सकता है, दैट इज 4500 के आसपास। तो हमें इस डे वाइज देखना है कि अगले एक दिन में क्या होने वाला है, दो दिन में क्या होने वाला है, कि दो दिन में क्या हो सकता है, चार दिन में क्या हो सकता है, इसका प्रेडिक्शन लेते हुए हमें ये करना है। अब ऐसा तो नहीं होगा कि 564 का स्टॉक डायरेक्टली ओपन होगा 700 रुपये पे, ठीक है। चार्ट पे जाके देखो स्टॉक कैसा है, उस बिहेव कैसा करता है, मैक्सिमम मूवमेंट कितनी देता है, पिछले दो सालों में वो कैसे ट्रेड कर रहा है, तो आपको कहीं ना कहीं वो स्टॉक का एक बिहेवियर पता चल जाएगा कि स्टॉक में कितनी जनरल मूवमेंट होती है। आप कंसिडर करो टेन परसेंट मतलब फाइव परसेंट अगर मूवमेंट मैं कंसिडर करता हूँ तो पच्चीस पॉइंट हो गए, और पच्चीस पॉइंट अगले दो दिन में मूवमेंट भी हो जाती है तो भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। 564 से 590 भी गया तो हमें यहाँ पे बहुत अच्छा प्रॉफिट बनने वाला है अगले दो दिन में सिर्फ, और नीचे आया तो लॉस तो डिफाइन है, उससे ज़्यादा तो लॉस होने वाला नहीं है। और उसने दो दिन निकाल दिए, अगर मान लो हम यहाँ पे 22 तारीख का लेते हैं, तो यही अगर ये स्टॉक 600 पे रहता है तो ऑलमोस्ट आपका बारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा, यहाँ पे क्लोज होता है। तो फर्दर आप आगे जाओगे तो प्रॉफिट आपका डिक्लाइन होते जाएगा। तो अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन हमें ऑप्स्ट्रा में जाके डे वाइज चेक करना है कि क्या। अब मैं आपको और एक पॉइंट बता रहा हूँ, ये जो डे वाइज है ना, यहाँ पे दो चीज़ें हैं कि मान लो कि डायरेक्टली स्टॉक यहाँ ओपन हो गया, मतलब यहाँ पे है तो आपका 591 का प्रॉफिट रहे, मतलब ये जो 593 पे है तो 294 का है या फिर 12,000, तो ये करंट मार्केट कंडीशन है। अगर डायरेक्टली ओपनिंग यहाँ पे हो गई 593 पे तो आपको 294 का प्रॉफिट रहेगा, बट यहाँ पे इसके बीच में ही आपका प्रॉफिट क्लोजिंग बेसिस पे यही प्रॉफिट रहने वाला है, क्योंकि ये करंट मार्केट कंडीशन के हिसाब से आपको ब्लू लाइन आपको दिखाती है। ठीक है, तो आपको क्लोजिंग बेसिस पे हम डे वाइज जाके देख रहे हैं कि क्या होने वाला है। तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, अगले तीस चालीस पचास पॉइंट पाँच परसेंट दस परसेंट मूवमेंट भी हो गई और क्लोज हो गया तो हो हो के क्या होगा, पचास पॉइंट आगे जाएगा, 564 से 610 चला जाएगा, 615 चला जाएगा, तो भी आपका अगले चार पाँच दिन में eight to nine thousand profit आपको मिल जाएगा जितने आपने रिस्क ली थी। तो जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा आपका प्रॉफिट भी वहाँ पे बढ़ता जाएगा। बट आपको एक ध्यान रखना है कि आपको ब्रेक इवन कहाँ पे है, अगर ये इसको क्रॉस कर जाता है तो आपको लॉसेस आगे अनलिमिटेड है, तो वो चीज़ समझनी है, उसको लेके बैठना नहीं है, सो नहीं जाना है कि जो होगा सो देखा जाएगा, ऐसा नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे आपके लॉस को अगर बहुत मिनिमाइज कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको इस साइड में थोड़ा सा सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। ठीक है, अब, अब देखो कि मान लो कि यहाँ पे स्टॉक डायरेक्टली कल 600 पे ओपन हो गया, ठीक है, 600 पे अगर ओपन हो गया तो कंडीशन ऐसी बनेगी, अब मैं क्या करूँ, और कंटिन्यू ऊपर जाने लगा तो अगर, या फिर चार दिन के बाद 600 पे आ गया और मुझे दिख रहा है कि और फर्दर साइड अपसाइड की मूवमेंट हो सकती है, तो अगर फर्दर अपसाइड की मूवमेंट हो सकती है तो मेरा तो यहाँ पे प्रॉफिट कम होते जाएगा। तो मुझे सिंपली समझना है कि अगर ऐसा होता है तो मुझे कुछ ना कुछ एडजस्टमेंट करनी है, और ये स्ट्रैटेजी में एडजस्टमेंट बहुत सिंपल है। मैक्सिमम स्टॉक ऑप्शन की जो भी, अ, स्टॉक में जब फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो आपके जो एडजस्टमेंट होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा पैसे ऐड करना होता है। बट यहाँ पे आप सिंपली क्या करोगे, अगर ये 600 पे है तो फ्यूचर जो है आपका वो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे रहा होगा, ठीक है, आपको जो कॉल है वो थोड़े बहुत आपको लॉसेस दे रहे होंगे, ठीक है, और ये पुट वो आपका थोड़ा सा डिक्लाइन होते जाएगा, तो ये बट इन इसका जो प्रॉफिट होगा ये दोनों से बहुत ज़्यादा होगा इन लॉसेस से, तो आप अल्टीमेटली प्रॉफिट पे रहोगे। ठीक है, तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, जो हम लोगों ने कॉल बाय किया है दो लॉट में, सेल किया है दो लॉट में, तो यहाँ जाएंगे और वहाँ पे एक लॉट इसको बुक कर लेंगे। अब यहाँ पे होगा क्या, ये फ्यूचर आपको प्रॉफिट दे रहा होगा, यहाँ पे आपका जो पुट है वो थोड़ा सा लॉस दे रहा होगा और कॉल थोड़ा सा लॉस, तो एक लॉट अगर आप यहाँ पे निकाल दोगे तो आपका ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा। तो एग्जैक्टली मैं वहाँ पे वो कंडीशन जाके तो आपको नहीं बता सकता, आपको करंट मार्केट जो कंडीशन से आपकी जो बन रही है ग्राफ वहाँ पे उसको एग्जिट करके देखना पड़ेगा, बट मैक्सिमम आपका जो ग्राफ बनेगा वो इस पैटर्न में बनेगा। अब यहाँ से फर्दर कितना भी ऊपर जाएगा तो आपका जो प्रॉफिट है वो डिफाइन बन जाएगा।
और लॉस आपका नहीं होगा और वो जो प्रॉफिट है वो फिक्स रहेगा, ठीक है। कुछ बढ़ेगा और वहां जाके वो रुक जाएगा। तो that is the thing you can do the adjustment. अब कितना भी ऊपर जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, और नीचे भी आए तो आप यहाँ पे प्रॉफिट में पोजीशन काट सकते हो। So basically this is the strategy in which you can trade. आप कोई भी एक फ्यूचर को लेके ऑप्शन के साथ ट्रेड कर सकते हो। बस सिंपली करना क्या है, आपको ऊपर के जाके दो लॉट सेल कर देने हैं और एक कॉल पुट के ऑप्शन को बाय कर लेना है। कैसे करना है ये मैंने आपको सब बता दिया, और कैसे चार्ट को जाके एनालिसिस करना है, कैसे पे ऑफ ग्राफ का एनालिसिस करना है, ये बहुत ज़रूरी है। एक बात का आप ख्याल रखो, कभी-कभी क्या होता है कोई स्टॉक में बहुत अच्छी मूवमेंट आ जाती है न्यूज़ की वजह से, क्योंकि इंडेक्स में क्या होता है 50 स्टॉक से बनता है निफ्टी 50, बैंक निफ्टी 12 स्टॉक से बनता है, बट एक स्टॉक की इंडिविजुअल आइडेंटिटी होती है, अगर बहुत अच्छी न्यूज़ स्टॉक में आ जाती है तो वो 2-4% एक ही दिन में मूव कर जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप कोई भी स्टॉक में फ्यूचर में जाके इसको आप ट्रेड कर सकते हो। This is the best strategy. इसके जितने भी प्लस पॉइंट माइनस पॉइंट है मैंने आपको सब बता दिए। अगर वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो एक लाइक तो 100% बनता है, और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और जो बेल बटन है उसको ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि जब भी कोई नया वीडियो हम बनाएंगे तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन ज़रूर मिले। तो friends, thank you for watching this video. Stay tuned with us for more strategy and more learning about the stock market. Thank you.